हर हर महादेव, जय भोलेनाथ। नमस्कार, मैं साधना पांडे मार्गदर्शन पे आपका स्वागत करती हूँ। दोस्तों, आज मैं बात करूँगी दान। यदि जीवन में कोई भयंकर कष्ट चल रहा है, आपको ऐसा लग रहा है कि भाग्य जहाँ से चली थी वहीं रुक गई है और कोई भी काम हमारा आगे नहीं बढ़ रहा है, संतान है तो वो आपकी नहीं सुन रही है, पतिदेव आपकी नहीं सुन रहे हैं, घर नहीं बन पा रहा है, विवाह नहीं हो पा रहा है, यदि इस तरह की कुछ दिक्कतें हैं ना, पितृदोष बहुत भयंकर लग रहा है, राहु केतु शनि की पीड़ा से आप बहुत परेशान हैं, इस तरह की कोई दिक्कत, विशेषकर राहु केतु और शनि की दिक्कत है, काल सर्पदोष कुंडली में है, इस तरह की दिक्कतें यदि जीवन में चल रही हैं तो आप इस दान को एक बार ज़रूर करिए। देखिए, ये दान वैसे तो बहुत छोटा दान है, सौ पचास रुपये में ये दान हो जाता है, लेकिन विश्वास मानिए बहुत बड़े भंडारे का आयोजन करने जितना पुण्य फल इस काम को करने वाले को मिलता है। तो ये काम मुझे लगता है हर घर में एक व्यक्ति को तो कर ही लेना चाहिए। इससे पितृदोष इत्यादि में भी आराम मिलता है। जो शत्रु आपके बहुत बड़े बढ़ मतलब बढ़ जाते हैं उनसे भी आपको मुक्ति मिलती है। तो इस दान को ज़रूर करना चाहिए। और हाँ, एक चीज़ और कहना चाहूँगी, दान को साधारण मत समझिएगा कभी भी। आप जानते हैं, आप भी पढ़े होंगे महर्षि दधीची के बारे में, शिवी के बारे में, राजा शिवी के बारे में, और सबसे बड़ा कहा जाता है दानवीर कर्ण, जिन्होंने मतलब एकदम अपने जीवन के अंतिम समय में भी अपने दांतों का दान किया। कहा जाता है कि मतलब दानवीर कर्ण उनका नाम ही है। तो सब मिला जुला के चलिए, ये तो बातें हैं कि इन लोगों की ख्याति है, दान हम जानते हैं कि ये लोग बहुत महादानी हुए थे। ये कलयुग है। मैं बात कर रही हूँ कि एकदम साधारण सा क्या आप करके अपने जीवन से कष्टों को दूर कर सकते हैं। देखिए, कष्ट यदि बहुत ज़्यादा है, बहुत ज़्यादा तकलीफ़ें हैं, आप नहीं जानते हैं कि आपको क्या दिक्कत है, क्यों आपको इतनी तकलीफ़ मिल रही है कि आपका किया धरा सब कुछ बराबर हो जा रहा है, कोई लाभ नहीं मिल रहा है। तो आपको करना यह है दोस्तों कि आप अपना एक नारियल लीजिए। नारियल कैसा, मतलब सूखा गोला ले लीजिए नारियल का, सूखा गोला लेकर के और उसमें आप चाहें तो चीनी भर लीजिए, चीनी और आटा, थोड़ा सा आटा भून लीजिए, उसमें थोड़ा चीनी डाल लीजिए और उस गोले को बीच से थोड़ा काट करके और उसमें वो चीज़ भर लीजिए। तो नारियल में भर करके और इसे पीपल के नीचे या फिर कहीं भी सुनसान स्थान में इसे जो है ले जा कर के गाड़ दीजिए। अब ये मैं बता रही हूँ, ये चींटियों के लगभग छः महीने का भोजन हो गया और मैं बता रही हूँ आपको ये आजमाया हुआ उपाय है। इस उपाय को करने से जो है पितृदोष की शांति होती है, गुप्त शत्रु शांत होते हैं, किसी भी प्रकार के कुंडली में दोष है जो कि जान ही नहीं पा रहे हैं आपकी क्या दिक्कत है, उससे मुक्ति मिलती है। कम से कम साल में दो बार इस काम को आपको ज़रूर करना चाहिए। परिवार में एक व्यक्ति कोई शनिवार का दिन हो, अमावस्या का दिन हो, आप छः महीने में एक बार इस उपाय को कर लीजिए दोस्तों। विश्वास मानिए, कहा जाता है चींटियों का पेट भरने से नारायण, मतलब आपने छः महीने के उनके भोजन की व्यवस्था आपने कर दिया सिर्फ एक नारियल में आटा और चीनी भर करके। आप विश्वास करिए कि जब आप उनके लिए छः महीने की व्यवस्था करेंगे तो नारायण को भी विवश होकर आपकी इच्छा पूर्ण करनी पड़ेगी। वैसे एक चीज़ जानिए, हम तो अपनी आ, कोई भी कामना के लिए दान करते हैं और यदि हम किसी कामना के लिए करते हैं तो चलिए वो चीज़ पूर्ण होती है, लेकिन कभी-कभी दान जो है बिना कामना के भी करना चाहिए। देखिए पहले के जो राजा महाराजा थे उनको जो है वो मतलब दान से भी उनके बहुत सारे ग्रहों को ठीक कराया जाता था, बहुत सारे ग्रहों को उनके दान से सही कराया जाता था। इतना ज़्यादा प्रभाव होता है दान का। अच्छे ग्रहों को जो है उनको दान नहीं कराया जाता था, परंतु जो बुरे ग्रह थे उनका दान कराकर उनके जीवन में शुभ फल प्राप्त किया जाता था। तो दान का इतना महत्व है। अब बात करूं चींटियों का, तो देखिए लाल चींटियां भगवान विष्णु का स्वरूप कही गई हैं, कहा गया है। देखिए सबसे बड़ी चीज़ जो मुझे समझ में आती है ना, जो निरीह प्राणी है वो अपने भोजन पानी की व्यवस्था स्वयं नहीं कर सकते हैं, और आप सोचिए उनके भोजन की व्यवस्था यदि आप करते हैं तो नारायण को विवश होकर आपके भोजन की व्यवस्था करनी पड़ती है। बस यही याद रखिए। तो निरीह प्राणियों को जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सके, बार बार कहती हूँ कुत्ते को रोटी दीजिए, और ये चींटी वाला काम आप ज़रूर कर लीजिएगा। मैं पहली बार नहीं बता रही हूँ, पहले भी वीडियो में बता चुकी हूँ। और बहुत सारे कमेंट एक बार आते हैं कि दीदी परीक्षा में ये नहीं सफ, सफलता नहीं मिल रही, अनेक तरह की। तो उसी चीज़ को ध्यान में रखकर मैं ये बात आपको बता रही हूँ। आप सभी ये काम ज़रूर कर लीजिएगा और ध्यान रखिएगा, शनिवार या अमावस्या के दिन दिन रात कभी भी इस काम को किया जा सकता है। थोड़ा सा गड्ढा पीपल के नीचे या फिर किसी भी पेड़ के नीचे खोद करके और उसमें ये नारियल का जो आपने नारियल को बीच से काट कर उसमें आटा चीनी भरा है, उसमें आप जो है थोड़ा सा अंदर करके आप डाल दीजिए। इससे चींटियाँ जो है छः महीने तक अपना आराम से भोजन बिना किसी मेहनत मशक्क़त के करेंगी। आप विश्वास मानिए, सोच के आपके चेहरे पे खुशी आ जाएगी कि आप छः महीने के भोजन की किसी की व्यवस्था कर दे रहे हैं। तो अपने आप में ये एक भंडारा करने के समान, बहुत बड़ा भंडारे का आयोजन करने के समान पुण्य फल मिलता है। तो ऐसा नहीं है कि आप बहुत बड़े बड़े दान करके ही जीवन से कष्टों को मतलब हटा सकते हैं। बस जानकारी होनी चाहिए, एक एक छोटा छोटा काम आपके जीवन से कष्टों को भगा देता है। एक चीज़ और बताऊंगी, कभी-कभी ना आपको अपने घर से अनाज का दान करना चाहिए। अमावस्या, पूर्णिमा, इस दिनों में आपको अनाज का दान करना चाहिए, ये भी सर्वश्रेष्ठ दान है। अच्छा, पूर्णिमा पे जल में दीप दान करने का भी महत्व है, ये भी एक प्रकार का दान ही है। इसमें दीपों का दान किया जाता है, कहा जाता है इससे भी संकट से मुक्ति मिलती है और भगवान विष्णु की कृपा मिलती है। तो दीप दान यहाँ पे करिए, यानी कि जल में करिए, शिव मंदिर में करिए, ये दोनों स्थान बहुत शुभ है। वैसे करने के लिए तो अनेकों जगह है। तो सब मिलाकर यदि चाहते हैं ना, मन में श्रद्धा है कि हम भी कभी भंडारा करेंगे, हम भी जीवन में कभी कुछ अच्छा दान करेंगे, तो पहले ये छोटा दान करिए, फिर देखिए भगवान आपकी इच्छा को कैसे पूर्ण करते हैं। किसी भी इच्छा के लिए, किसी भी कष्ट से मुक्ति के लिए इस दान को आपको ज़रूर करना चाहिए। एक दान और है दोस्तों, बार बार उसको कहती हूँ, काली तिल का दान यदि कोई लेना चाहे तो उसको कर देना चाहिए। बैसाख का मास चल रहा है, यदि इस मास में करते हैं तो और भी उत्तम और भी अच्छा, बहुत मतलब उचित हो जा होता है। राजा हरिश्चंद्र की बात आप जानते ही, मतलब हमारे जो पूर्वज रहे हैं, दानी नहीं महादानी रहे हैं। और आप जानते हैं इस दान से कहा जाता है कि स्वर्ग पे देवताओं का सिंहासन भी घर्षण करने लगता है, हिलने लगता है। इतना ज़्यादा प्रभाव होता है दान का। देखिए, कहा जाता है अपने लिए जिए तो क्या दिए, अपने तो सभी खाते हैं पीते हैं, अपने लिए प्रसन्न रहते हैं, लेकिन मैं कहती हूँ किसी व्यक्ति को मत दीजिए, आप दान नहीं दे सकते हैं क्योंकि उनके पास तो दो हाथ प्रभु ने दिया है। आप उनको दान दीजिए ना, आप उनको खिलाइए पिलाइए जिनको प्रभु ने वो व्यवस्था हमारे आपकी तरह हाथ नहीं दिया है, न वो मांग सकते हैं न कह सकते हैं। तो आप कुत्तों को रोटी डालिए, चिड़ियों को पानी डालिए, मतलब इतनी गर्मी लग रही है, पशुओं के लिए पानी वगैरह की व्यवस्था करिए। आप ये सब दान करिए ना, पूजा पाठ से हज़ार गुना ज़्यादा आपको पुण्य फलों की प्राप्ति होगी। ये सब करिए दोस्तों। और हाँ, वीडियो कैसी लग रही है बताइएगा ज़रूर, अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब भी साथ साथ कर लीजिएगा दोस्तों। और भोलेनाथ का नाम कमेंट बॉक्स में लेते रहिए। हर हर महादेव, जय भोलेनाथ। एक पोटली का निर्माण कर रही हूँ, जिसको आप जो भी नाम दे लें, सब मिलाकर वो लक्ष्मी प्राप्ति के लिए ही है। लक्ष्मी प्राप्ति यानी कर्जे दूर होंगे। आप जानते हैं लक्ष्मी प्राप्ति का एक सीधा सा उद्देश्य होता है, उसी से कर्जे दूर होते हैं। तो उसका भी हमारे यहाँ निर्माण हो रहा है। देखिए, होता तो कई सालों से था, लेकिन जो हमारे रिलेटिव थे, रिलेटिव का मतलब कि जो आ, अपने आस पड़ोस में है लोग, वो लोग लेते थे और बहुत ज़्यादा चमत्कारी प्रभावशाली ये पोटली बनती है। और बन के आने के बाद समझिए कि मतलब घर में एक एक महीने नहीं बीता कि उसकी ऊर्जा आप देखने को मिलती है। तो उस पोटली का निर्माण हो रहा है, क्योंकि बहुत सारे लोग जो हैं वो बार बार फ़ोन करके बोलते थे कि पोटली हमको भी चाहिए, हमको भी चाहिए। तो अक्षय तृतीया पे हमारे यहाँ उस पोटली को अभिमंत्रित किया जाता है। देखिए, आपसे बिल्कुल सत्य बोलूँगी, एक भी बात झूठ नहीं बोलेंगी। हमारे यहाँ जो पोटली के डिब्बा होता है उसका पूजा भी चलता है पाँच दिन पहले से। और मैं ही नहीं, मुझसे भी जो श्रेष्ठ मतलब मेरे गुरु कह लीजिए, मेरे बड़े कह लीजिए, वो लोग भी इस पूजा में शामिल होते हैं। तो हमारे यहाँ भी ये पोटली रखी जाती है। हमारे जो देखिए, सोशल मीडिया के अलावा भी सबकी एक दुनिया होती है, तो जो लोग हमको सोशल मीडिया के अलावा जानते हैं सभी को वो पोटली चाहिए होती है, तो उस पोटली का निर्माण होता है। तो आप लोगों में से जो जो जिस किसी को चाहिए वो मेरा नंबर है, उस नंबर मैं अक्सर बताती हूँ जिस पे आप कुंडली वगैरह दिखाते हैं, उन नंबरों पे संपर्क कर उस पोटली को मंगा लीजिए। ये तो मैं जानती हूँ बस एक बार मंगाने की देन है, एक बार मंगा ली उसके बाद आप उसका चमत्कार खुद भूल नहीं पाएंगे, इतनी प्रभावशाली और चमत्कारी है वो पोटली। एक चीज़ और कहना चाहूँगी, देखिए उस पोटली पे थोड़ी बहुत लागत मूल्य भी रखी गई है। ये मत समझिएगा कि उस पोटली की कीमत है, मैं मानती हूँ उस पोटली अनमोल पोटली है, जीवन बदलने वाली चमत्कारी रूप से वो पोटली है। एक बार जो मंगवा लेता है ना, विश्वास मानिए मेरे कहने से कुछ नहीं होगा, सभी अपनी अपनी बड़ाई करते हैं। ये तो आप तभी जानेंगे जब उस पोटली का लाभ प्राप्त करेंगे। तो देखिए, लागत मूल्य रखी गई है क्योंकि सामग्रियां लाना और उनको जो है आप तक पहुंचाना, तो वैसे तो यूट्यूब पे ही पाँच पाँच हज़ार से ऊपर की पोटलियाँ बेची गई हैं, लेकिन हमारे यहाँ बहुत लागत मूल्य रखकर इसलिए बनाए गए हैं। मैं बार बार एक चीज़ कहती हूँ, सबसे ऊपर परमात्मा की शक्ति होती है, सिर्फ अपने बारे में न सोचकर उनके बारे में भी सोचना चाहिए जो सामान्य चीज़ों को खरीद नहीं सकते।
तो ये चीज़ें रखकर उस पोटली का निर्माण किया जा रहा है। आप इच्छुक हैं, लेना चाहते हैं तो नंबरों पे संपर्क करके आप उस पोटली के लिए ऑर्डर दे दें। उसके बाद करना यह है कि आपको अक्षय तृतीया के बाद, अक्षय तृतीया तक तो हम लोग उस पोटली की पूजा करेंगे, उसमें एक यंत्र भी होगा, तो एक यंत्र जो अभिमंत्रित होगा पूरी तरह से तभी तो वो कारगर होगा। उसके बाद उस पोटली को जब आपके यहाँ पहुँचेगी तो बस उसको जहाँ भी आप अपने पैसे रखते हैं रख दीजिए, आपको कुछ करना नहीं है। बस प्रतिदिन शाम को धूप दीप जो भी आप अपने घर में दिया वगैरह घुमाते हो उस पोटली के पास भी घुमाते रहिए, फिर देखिए कैसे चमत्कार होता है। आपकी इच्छा है तो आप उन नंबरों पे, और हाँ मेरा भी पहली बार है सोशल मीडिया पे इस तरह का मतलब पोटली नहीं हो तो हो सकता है कि मैं उतना कर नहीं पाऊँ, मैं सक्षम नहीं हूँ, तो इसलिए आप लोग देख लीजिएगा अपनी व्यवस्था। और हो सकता है कि ये कम भी हो जाए, क्योंकि मतलब मेरा भी पहली बार है तो इसलिए मैं बहुत कुछ कॉन्फिडेंस से नहीं कर पा कह पा रही हूँ कि हर हर व्यक्ति को हर मतलब वो चीज़ उपलब्ध हो पाएगी। तो।